बोलाई रहुआ हैं गाहिम तेत दोस्तों आज बेडर तक्रीर का माद सीरेदी मुर्भाइदा किस सौसे बया हो तेरी को शापे हमिदा खुशत्य है तो आलंप में तेरी को कुल सदया जनाब आसार पाइनार के हती तक्सित है जिसकी नजी रोजा से पतर नमस्किन है जिस तरह सुर्ष करता है तो दुन्या के हरे स्चीज को रौशुर कर देता है इसे तरह हुजूर पाइनार का सीरे ते तयबा का नूस आप दिलको मुझा मर कर देता है और इसान इस दिवारे तकापिल नहीं है कि हुजूर अकर स्चीज को रौशुर कर सके इस बीच में एक शैर कहना चाहूंगी किर्दा का ये हाल सदाकत ही सदाकत इखलाप का ये रंग कुआन ही कुआन आप स्चीज को रहा दर्या हुपूसे में बंद करना है हुजूर मां फिजद महुंद स्चीज के जाथ पारग जहानों आले में रहब बंद कर आई रह्मत आलमीन ने कुल काइना को उस्चा करने का सबग दिया अल्ग नदी हजद महुंद स्चीज के तालीम थी मजद को जों से इचाह थी जहल के इनके बाद थी मुसल्मान करहा दिना गया दुर्या के दुआ पे को अल्या का सौधाए बना दिया सद्च और उस्चा को पिरदा जधाश इचाह दी बना दिया बज एकला को एकला का दिवा दिया तो फिर किस मूँ से वया हो तेरी वो शाफिर पीदा अल्याने एकने हभीब को ऐसा जमाला जखिया जो बयान करने ना मुंकिन है जहराएं कर जासा किनों उच्छन कर दुरस्ता था जो आई पाचा है उपर अग देखता इस्तियार उनके जाने की जाचरा जाता अल्यागी नभी हज़त मुहमा स्लिल्ला हुरी उसलम इकला बोला के मल करतें सफाय मस्तर के सफाय दॉलाद आपके मिनार थें मैं अपने तक्रीर को इस साथ के साथ उकमल करना चाहूंगी बसर लिखना भी चाहें तो लिखना पाएं बसर लिखना भी चाहें तो लिखना पाएं है दिनी कुप या खारू बसर में असरा हुआ